नमस्ते दोस्तों, आज मैं फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ता और मेथी पत्ता लेके आई हूँ, साथ में छोटी मछली। तो आज मैं धनिया पत्ता और मेथी पत्ता डाल के छोटी मछली की रेसिपी लेके आई हूँ। इसे हम बाटा मछली बोलते हैं, आप लोग पता नहीं क्या बोलते हैं, हम मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आज की रेसिपी ध्यान से देखिएगा और रेसिपी देखने से पहले प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैंने क्या किया है कि मेथी पत्ता के ऊपर वाले पार्ट्स को, सिर्फ पत्तों को तोड़ लिया है, डंठल को साइड कर लिया है और दूसरी तरफ हमें क्या करना है, मछली को नमक हल्दी डाल के अच्छे से फ्राई कर लेना है। याद रखिएगा कि मछली को थोड़ा डीप फ्राई करें, डीप फ्राई करने से मछली ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दूसरी तरफ मैंने तेल गरम कर लिया है। जब तेल गरम हो जाए तो एक एक मछली को हम इस तरह से डाल के डीप फ्राई कर लेंगे। ठंड के मौसम में मेथी पत्ता धनिया पत्ता तो हर जगह मिलता है। एक बार मेथी पत्ता वाली ये छोटी मछली बना के देखिएगा, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। चलिए इसके मसाले भी देख लीजिए, इसके लिए हम क्या मसाले यूज करेंगे। मैंने लिया है ये येलो और ब्लैक जो सरसों होते हैं, दोनों को थोड़ा थोड़ा मिक्स करके मैंने ले लिया है। साथ में हमें थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा जीरा, अगर चम्मच के अनुसार ले तो हाफ हाफ चम्मच करके, साथ में लहसुन, उसके बाद से हमें सूखी मिर्च और साथ में दो हरी मिर्च ले लेना है। दो चार हरी मिर्च मैंने ले लिया है। अब इनको पेस्ट पीस के पेस्ट बना लेना है। दूसरी तरफ हम कढ़ाई में तेल गरम हो जाने के बाद से मेथी का फ़ोरन देंगे और उसके साथ साथ थोड़ा हरी मिर्च डालेंगे। छोटी मछली जानते हैं कि बहुत चटपटी बनती है, तो मैंने इसमें मिर्च पीसा भी है और साथ में मिर्च को फ़ोरन भी में डाल दी हूँ। अब चलिए फ़ोरन जब चटकने लगे तो इसमें हम मसाले डाल देंगे। अब मसालों के साथ हमें थोड़ी देर तक इसको अच्छे से पकाना है। मेथी वाली मछली में क्या कीजिएगा कि थोड़ा सा मतलब कि धनिया हो चाहे जीरा हो, साबुत लीजिएगा, वो ज़्यादा बेटर लगता है। साथ में ये देखिए मैंने नमक और हल्दी ले लिया है। नमक हल्दी डालने के साथ साथ हम टमाटर डाल दें। टमाटर दो या तीन जो भी, ज़्यादातर बेटर होगा कि टमाटर तीन ही ले, क्योंकि मेथी है तो थो, और थोड़ा सा मछली में टमाटर का क्वांटिटी ज़्यादा रहे तो टेस्ट और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए मैंने मसालों को पकाना स्टार्ट कर दिया। अब हम अभी इसमें मेथी पत्ता डाल देंगे, धनिया भी नहीं डालेंगे। मेथी पत्ता इसलिए डाल देंगे कि इसको थोड़ा सा पकाने में टाइम लगता है। तो इसमें से क्या करते हैं, थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डाल देंगे, थोड़ा सा हम साइड में रख लेंगे, उसको हम बाद की तरफ डालेंगे। तो इस तरह से हमें मेथी पत्ता धनिया पत्ता डाल के इसको थोड़ी देर तक पकाते रहना है। थोड़ी ही देर में देखेंगे कि जब टमाटर गल जाएगा, ये देखिए टमाटर हमारा गल चुका है। अब इसको अच्छे से करके इसमें थोड़ा सा हम पानी ले लेंगे ग्रेवी के लिए। आप थिक भी ग्रेवी ले सकते हैं और पतली भी। तो मैंने बहुत ज़्यादा पानी नहीं लिया है क्योंकि छोटी मछली बहुत ज़्यादा ग्रेवी में अच्छी नहीं लगती है। तो इस तरह से हमें थोड़ा सा पानी लेना है। साथ में क्या करना है कि मछली को अभी इसमें डाल देंगे। ये देखिए एक एक करके मछली को अच्छे से डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि मछली मसालों के साथ अच्छे से घुल मिल जाए।
तो ये रही रेसिपी छोटी मछली वाली। ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है खाने में, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मेथी के पत्ते वाली ये मछली तो बहुत बहुत टेस्टी लगती है। अब चलिए ऊपर से धनिया पत्ता भी डाल देते हैं। बस ये देखिए हमारी टेस्टी वाली मछली तैयार हो चुकी है। तो अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। यम्मी वाली छोटी मछली जो कि गरम-गरम चावल या रोटी किसी भी चीज़ के साथ बहुत टेस्टी लगती है। चलिए इसको थोड़ी देर के लिए हम ढक देते हैं। तो अब चलिए थोड़ी देर बाद इसे खोल के सर्व कर लेते हैं। ये रही हमारी छोटी मछली विथ मेथी पत्ता और धनिया पत्ता, बहुत टेस्टी लगती है खाने में। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.